Welcome back another new video. स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11prediction में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं एशिया कप का पहला सॉरी पांचवा मुकाबला श्रीलंका और अफगानिस्तान के बीच में जो खेला जाएगा। ठीक है, कह सकते हो दोनों टीमों के लिए डू और डाई का मुकाबला है। जो यहाँ पे टीम हारेगी उसका एशिया कप का सफ़र खत्म हो जाएगा, यहीं तक सफ़र रहेगा उसका। बाकी एशिया कप का पांचवा मुकाबला खेला जाएगा, तो ऐसे में दोनों टीमों की क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है और दोनों टीम जीतने की पूरी कोशिश लगा देगी, एड़ी से चोटी तक का जोर अपना दोनों टीम लगाने वाली है। तो ऐसे में कौन सी टीम यहाँ पे जीत सकती है, सब कुछ वीडियो में हम लोग एक्सप्लेन करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले गाइस बता दूँ, देखो इसका मुकाबला जो कि सीपीएल का सेकंड T20i मुकाबला खेला जाएगा, वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया। अगर आप लोग इस मुकाबला को खेलना चाहते हो तो जाकर वीडियो को देख लेना। बाकी बता दूँ दोस्तों, देखो ये टेलीग्राम का चैनल है, प्लीज़ आप लोग यहाँ पे ज्वाइन हो जाना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन या फिर कमेंट बॉक्स में जाना, लिंक मिलेगा, लिंक के थ्रू आप लोग आ सकते हो। By the way link work नहीं करता किसी रीजन से तो क्रिक 2580 भी लिख कर आप लोग मुझको सर्च कर सकते हो। वैसे लिंक काम करना चाहिए, अगर नहीं करता है तो क्रिक 2580 लिख कर सर्च कर लेना। बाकी जैसे ही लिंक से आना दोस्तों, सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूँ छः जून का मैसेज होगा, आप लोग मैसेज पिन किया हुआ देख लेना। होप आप लोग यहाँ पर ज़रूर ज्वाइन हो जाओगे। चलो गाइस वीडियो को हम लोग फाइनली स्टार्ट यहाँ से कर लेते हैं। तो यहाँ से बात करते हैं दोस्तों, देखो श्रीलंका बांग्लादेश के बीच में एशिया कप का पांचवा मुकाबला एक सितंबर 2022 साढ़े सात बजे अपने भारत टाइम अनुसार यह मुकाबला होता हुआ आप लोगों को दिख जाएगा। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले वेन्यू के बारे में आप लोगों को बता दूं, तो देखिए दुबई क्रिकेट ग्राउंड ये रहने वाला है, दुबई का स्टेडियम रहने वाला है। और दोस्तों यहाँ पे एक बात मैं आप लोगों को क्लियर पहले कर दूं, देखो ये मुकाबला पांचवा खेला जाएगा, मतलब पांचवा T20i मुकाबला खेला जाएगा। और अभी चौथा T20i मुकाबला मतलब कि जो इंडिया और हांगकांग के बीच में खेला जा रहा है वो स्टार्ट नहीं हुआ है, तभी मैं वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो मतलब जो रिकॉर्ड्स यहाँ पे ग्राउंड का मिलेगा वो आप लोगों का तीसरे T20 something मिल जाएगा। ठीक है, बाकी कोई दिक्कत की बात नहीं, आप लोगों को अच्छे से पूरा मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। तो यहाँ पे अगर ओवरऑल बात करते हैं तो सतहत्तर मुकाबले खेले जा चुके हैं। हुआ यह है बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने छत्तीस, वहीं बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने चालीस मुकाबले को वन किया है। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर एक सौ तैंतालीस है, वही हाईएस्ट स्कोर जो कि श्रीलंका की टीम ने दो सौ ग्यारह रन तीन विकेट के नुकसान पर बनाई थी। और आज कुछ ऐसा ही चाहेगी कि श्रीलंका की टीम ऐसा कुछ स्कोर करे कि इस मुकाबले को जीत जाए। बाकी वेस्ट इंडीज़ की टीम का यहाँ का लोएस्ट स्कोर है जो कि पचपन रन मैच बना के ऑल आउट हो गई थी। अच्छा, स्कोरिंग पैटर्न पर हम लोग नज़र डालते हैं तो देखिएगा गाइस यहाँ पे बहुत कम ही मतलब हाई स्कोरिंग मैच होता है, यहाँ पे लो स्कोर ही बनता है। जैसे कि डेढ़ सौ से कम तैंतालीस बार स्कोर बना है, डेढ़ सौ से एक सौ सत्तर के बीच में उन्नीस बार स्कोर बना है, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में नौ बार स्कोर बना है और एक सौ नब्बे से ज़्यादा छः बार स्कोर बना है। तो दोस्तों अगर मैं बताऊँ तो आप लोगों को सबसे ज़्यादा यहाँ पे जो स्कोर बना है, हाँ यहाँ से देखिए सबसे ज़्यादा स्कोर गाइस बना है वो डेढ़ सौ से कम बना है। तो ऐसे में आप लोग मान के चल सकते हो कि डेढ़ सौ के समथिंग बनना चाहिए, मेरे ख्याल से एक सौ चालीस से एक सौ साठ के समथिंग स्कोर बनना चाहिए गाइस, इतना बनना चाहिए, काफ़ी रहेगा। बाकी बात करते हैं श्रीलंका की क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है पिछले मैच के अकॉर्डिंग। तो यहाँ से देखिएगा तो पिछले मैच में यहाँ पे पाथुम निसांका के साथ यहाँ पे कुशल मेंडिस ओपनिंग करने आए थे। अब देखिए पाथुम निसांका एक यंग खिलाड़ी हैं और मतलब अच्छी टैलेंट है इनके पास, लेकिन पिछले मुकाबले में कुछ परफॉर्मेंस इनका अच्छा नहीं निकला था। वही कुशल मेंडिस की बात करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, भले से दो रनों का मतलब स्कोर किया लेकिन बहुत ज़्यादा अनुभवी खिलाड़ी हैं ये श्रीलंका लाइनअप की तरफ से। बाकी चरित असलंका इनके तरफ से एक और यंग खिलाड़ी हैं जो कि फ्यूचर स्टार कहे जाते हैं श्रीलंका के।
ज़ीरो रन का स्कोर ये किए थे और बॉलिंग एक ही गेंद डाली थी, उसमें ज़ीरो विकेट इनको मिला था। बाकी दसुन गुना तिलका सत्रह रनों का स्कोर किया था। और मैं आप लोगों को गुना तिलका के बारे में स्पेशली बता दूं, जो एल पी एल चलता है मतलब लंका प्रीमियर लीग गाइस, उसमें इनका काफ़ी बेहतर परफॉर्मेंस आता है, कंसिस्टेंट स्कोरिंग करते हैं। बाकी भानुका राजापक्सा अड़तीस रनों का स्कोर ये किए थे, बहुत ही हार्ड हिटर बैट्समैन है और इन्हीं के अड़तीस रनों के बदौलत कह सकते हो टीम थोड़ा सा मतलब क्या बारह तेरह ओवर तक तो वैसे भी अफगानिस्तान की टीम मुकाबला जीत गई थी। श्रीलंका अफगानिस्तान का पिछला मुकाबला था, लेकिन टीम कह सकते हो थोड़ा सा लड़ी थी इन्हीं के स्कोर के बदौलत। बाकी बात करते हैं विंदु हसरंगा, जो कि कह सकते हो एशिया के क्या गाइज एक वर्ल्ड क्लास ऑलराउंडर हैं, जिन्होंने दो रन बैटिंग से प्लस बॉलिंग से एक विकेट निकाले थे। बाकी दसुन सनका जो कि टीम के कैप्टन, एक भी विकेट इनको नहीं मिल पाया था और खैर बॉलिंग करने आए ही नहीं थे। बाकी चमुका करुणारत्ने, इनका भी गाइस बहुत महत्वपूर्ण इकतीस रनों का स्कोर था। बाकी एज अ बॉलर है तो इकतीस run plus zero wicket bowling से निकाल पाए थे। बाकी देखोगे तो किसी भी बॉलर का यहाँ से विकेट से खाता ही नहीं खुला था। इनके तरफ से महेश तीक्षणा जो कि एक right arm off break bowling करते हैं, बहुत ही अच्छे बॉलर हैं। बाकी मथीशा पथिराना जो कि मलिंगा की तरह बॉलिंग डालते हैं, आप लोगों ने देखा होगा इनको। बाकी दिलशान मधुशंका जो कि दो इनके तरफ से डेब्यूटेंट प्लेयर खेल रहे थे। बात करते हैं इनके तरफ से कौन सा बॉलर ओपनिंग डेथ में बॉलिंग करता है, तो दिलशान मधुशंका के साथ महेश तीक्षणा वो पिछले मुकाबले में आए थे। और डेथ में आप लोग चमिका करुणारत्ने, मथिराना को आप पथिराना को आप लोग समझ सकते हो, बिकॉज पिछले मुकाबले में वैसे भी डेथ तक मुकाबला गया ही नहीं था। बारह तेरह ओवर में मुकाबला जीत गई थी अफगानिस्तान की टीम और डेथ ओवर कभी भी पंद्रह ओवर के बाद से स्टार्ट होता है, ठीक है। बाकी बात करते हैं इनके तरफ से बॉलिंग इन्फॉर्मेशन, तो आप लोग देख सकते हो जो मुझे लगता है अच्छी खासी ओवर करेंगे उसमें पहला नाम विंदु हसरंगा, दूसरा पथिराना, मधुशंका और यहाँ से थिक्सना का आप लोग मान के गाइस चल सकते हो। चार खिलाड़ी जो कि इनके प्रमुख बॉलर हैं और करुणा रत्ने भी एक प्रमुख बॉलर ही है, लेकिन फिर यहाँ पे अगर दसुन सन का बॉलर अगर एज अ बॉलिंग आते तो हो सकता है अपना ओवर डिवाइड करे चमिका करुणा रत्ने से, या फिर इकॉनमी जिनकी ज़्यादा होगी उनसे बॉलर यहाँ पे डिवाइड हो सकता है। बात करते हैं अपनी दूसरी टीम जो कि बांग्लादेश की टीम रहने वाली, इनके तरफ से क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है। ये भी पिछला मुकाबला हार के आ रहे हैं और ये भी सेम टीम अफगानिस्तान के खिलाफ मतलब टीम से ही हार के आ रहे हैं। तो इनके तरफ से ओपनिंग करने आएंगे मोहम्मद नईम, जिन्होंने मात्र छः रन का स्कोर कर पाए थे। बाकी अनमोल हक आएंगे इनके साथ जो कि चार रनों का स्कोर किया था। और अनमोल हक के बारे में गाइस बता दूं, अभी ओडीआई में काफ़ी बेहतर फॉर्म में थे, लेकिन वो अगेंस्ट जिम्बाब्वे मुकाबला खेला जा रहा था। टू फिफ्टी मतलब तीन मैचों की ओडीआई श्रृंखला थी जिसमें से दो बार ये फिफ्टी रनों का स्कोर का आंकड़ा क्रॉस कर गए थे ओडीआई क्रिकेट में। बाकी शाकिब अल हसन के बारे में आप लोगों को बता दूं जो कि बैटिंग से ग्यारह रनों का स्कोर कर रहे थे और बॉलिंग से एक विकेट निकाल पाए थे। इनके तरफ से अपना पिछला मुकाबला हंड्रेडवा यहाँ पे टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मुकाबला खेल रहे थे। बाकी मुशफिकुर रहीम एक रनों का स्कोर कर पाए थे, काफ़ी एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं और इस मुकाबले को स्टार्ट होने से पहले कहा जा ये जा रहा था कि हो सकता है रहीम यहाँ पे ओपनिंग करने भी आ जाए, तो अगर ओपनिंग करने आते हैं तो आप शौक मत होना, हो सकता है इस मुकाबले में ओपनिंग भी करते हुए दिख सकते हैं। बाकी आफिफ हुसैन के बारह रन थे और मोहम्मदुल्लाह गाइस पच्चीस रनों का स्कोर इन्होंने किया था, ये भी काफ़ी एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं। बाकी मुशद्दिक हुसैन के अड़तालीस रन प्लस बॉलिंग से एक विकेट थे। वहीं मेहंदी हसन की बात करते हैं तो चौदह रन इनका था, बाकी बॉलिंग से विकेट लेस गए थे। ये गाइस मेहंदी हसन है, एक इनकी टीम में मेहंदी हसन मिराज भी है, ठीक है, तो ये सिंपल वाले सिर्फ मेहंदी हसन है। बाकी बात करते हैं मोहम्मद शैफुद्दीन की, एक विकेट इनको मिला था बॉलिंग से।
और इनके तरफ से देश में बॉलिंग करते हैं, एज अ बॉलिंग ऑलराउंडर खेलते हैं, ठीक है। बैटिंग आने पर अच्छी खासी हिट भी लगा सकते हैं। बाकी तस्कीन अहमद विकेट लेस गए थे, वहीं मुशफिकुर रहमान जो कि इनके टीम के काफ़ी एक्सपीरियंस खिलाड़ी, ये भी विकेट लेस चले गए थे। बात करते हैं इनके तरफ से ओपनिंग डेथ बॉलर की, तो यहाँ पे आप लोग शाकिब अल हसन के साथ मुशफिकुर रहमान को मान सकते हो, वहीं डेथ में भी मोहम्मद सैफुद्दीन और मुशफिकुर रहमान को आप लोग मान के चल सकते हो। बाकी बॉलिंग इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को बता दूं इनके तरफ से कौन सा बॉलर अच्छी खासी ओवर कर सकता है, तो यहाँ पे पहला नाम शाकिब अल हसन, दूसरा मुशफिकुर रहमान, मेहदी हसन, तस्कीन अहमद और यहाँ से आप लोग मोहम्मद सैफुद्दीन का मान सकते हो। अब देखो मुसद्दिक हुसैन या मोहम्मदुल्लाह हो सकता है आपस में डिवाइड करें, या तो फिर इनके तरफ से भी वही हो सकता है जो कि मैंने श्रीलंका की तरफ से बताया है कि मोहम्मदुल्लाह कर सकते हैं अगर किसी का इकॉनमी ज़्यादा होता है तो। बाकी देखोगे तो ओवरऑल सारे खिलाड़ियों का यहाँ से रिकॉर्ड मैंने मेंशन किया है। अगर फिर से कोई खिलाड़ी इसमें से डेब्यू कर लेता है तो आप देख सकते हो, जैसे कि एक नवायदू फर्नांडो करके प्लेयर है, राइट हैंड बैटिंग करते हैं, लिस्ट ए का रिकॉर्ड है तेईस मुकाबले सात सौ अड़तालीस रन पैंतीस का इनका एवरेज, अगर खेलते हैं तो रिकॉर्ड देख सकते हो। बाकी बांग्लादेश के भी ओवरऑल सारे खिलाड़ियों का रिकॉर्ड है, यहाँ से इबादत हुसैन का रिकॉर्ड है, राइट मीडियम फास्ट बॉलिंग करते हैं, पिच फास्ट बॉलर को सपोर्ट कर रहा है तो हो सकता है ये भी खेले, तो आप इनका यहाँ से रिकॉर्ड देख सकते हो। तो चलते हैं ड्रीम इलेवन पर और देखते हैं इस मुकाबले से रिलेटेड हमारी क्या कुछ टीम बनकर रेडी हो रही है। दोस्तों बात करते हैं विकेट कीपर सेक्शन से, तो फिलहाल के लिए देखिएगा तो मैंने दो विकेट कीपर को अपने टीम में लेकर चल रहा हूं, लेकिन हो सकता है टॉस के बाद जिसकी टीम पहले बैटिंग करे उस विकेट कीपर को मैं अपनी टीम में ट्राई कर सकता हूं। वैसे कुशल मेंडिस अपने टीम से ओपनिंग करने आए थे और रहीम मोस्ट ऑफ द चार नंबर पे ही खेलेंगे, या तो हो सकता है इस मुकाबले में ये भी ओपनिंग कर लें। अब ऐसे में देखिए कि ग्राउंड मतलब डेढ़ सौ से कम स्कोर बन रहा है तो हो सकता है दो विकेट कीपर लेना बेवकूफ़ी भी हो जाए, अगर कोई फ्लॉप हो जाता है तो दिक्कत हो सकता है। तो फिलहाल के लिए तो मैंने ले लिया, अब हो सकता है इसमें चेंजेस भी आप लोगों को देखने को मिल जाए। बाकी अनमोल हक गाइस ग्रैंड लीग में ज़रूर आप लोग इनको ट्राई कर सकते हो, बिकॉज अभी जो अगेंस्ट जिम्बाब्वे मुकाबला खेला जा रहा था काफ़ी अच्छा मतलब स्कोरिंग कर रहे थे, फिफ्टी प्लस का स्कोरिंग ईजिली कर दे रहे थे। बैटिंग सेक्शन में बात करते हैं तो भानुका राजापक्सा, मोहम्मदुल्लाह, गुनातिलका मेरी टीम में है। आप चाहो तो पथुम निशांका, चरित असलंका में से किसी को भी ट्राई कर सकते हो, मुशफ़िकुर रहीम या कुशल मेंडिस को हटाकर, ठीक है। बाकी बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन तो, तो बिंदु हसरंगा, शाकिब अल हसन, मुसद्दक हुसैन फिलहाल के लिए मेरी टीम में है। इन तीनों को रखना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी गाइस देखो श्रीलंका की टीम पहले बॉलिंग करेगी तो हो सकता है मैं यहाँ से सी करुणा रत्ने को किसी एक विकेट कीपर को हटा के ट्राई कर सकता हूँ। बाकी बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन से, तो यहाँ से महेश तीक्षणा, मुशफिकुर रहमान और मोहम्मद सैफुद्दीन। अब सैफुद्दीन के साथ बैटिंग से भी थोड़ा सा एडवांटेज इस वजह से मैंने अपनी टीम में लिया है। बाकी डेथ में बॉलिंग करेंगे तो इस वजह से भी टीम में जगह बना रहे हैं। बाकी रहमान काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, महेश तीक्षणा अपनी टीम से कह सकते हो एक प्रमुख बॉलर रहने वाले हैं। बाकी और मुझे कोई सेफ में दिख नहीं रहा है, तास्किन वगैरह ग्रैंड लीग वाले पिक रहने वाले, तो आप इनको ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो कैप्टन फिलहाल के लिए मैंने शाकिब अल हसन वाइस कैप्टन के तौर पर बिंदु हसरंगा के साथ जा रहा हूँ। आप चाहो तो इनको रिवर्स भी कर सकते हो दोस्तों, लेकिन मैं कहूँगा रिवर्स मत करो तो तभी ज़्यादा बेटर रहेगा, because Shakib Al Hasan one down खेलेंगे और हसरंगा फोर डाउन खेलेंगे, तो इस वजह से शाकिब के पास ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है पॉइंट देने के। तो फिलहाल के लिए तो यही टीम है, लेकिन बता दूँ फाइनल टीम है नहीं, फाइनल टीम टॉस के बाद टेलीग्राम पे ही मैं दे पाऊंगा, तो आप लोग टेलीग्राम से अवश्य ज्वाइन हो जाना। मैंने आप लोगों को वीडियो की स्टार्टिंग में ही बताया, वीडियो के डिस्क्रिप्शन या फिर कमेंट बॉक्स को चेक करना, चेक मतलब लिंक मिलेगा, लिंक के थ्रू आ सकते हो। By the way link work नहीं करता है तो क्रिक टू फाइव एट जीरो आप लिख कर मुझको सर्च कर सकते हो। तो होप गाइस वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो, एनालाइज पसंद आई हो आप लोगों को, तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना।
बाकी हाँ एक और चीज़ मैं बता दूं कि गाइस पाँच छः सालों का एक्सपीरियंस है ड्रीम इलेवन का मुझको। बाकी चैनल बीच में डिलीट कर दिया गया था बिग बैश लीग जब ठंडी में चल रही थी, तो एक लाख से समथिंग सब्सक्राइबर थे उस वक्त तक, बट कोई नहीं, आप लोग होप सपोर्ट करे हो तो हम लोग नेक्स्ट आईपीएल तक उतना फिर से कर लिया जाएगा। तो होप गाइज आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब कर ही दिए होगे, वीडियो पे नए होगे तो लाइक कर देना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।